नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, ये संकेत बताते हैं कि आपके शरीर में Uric Acid का स्तर बढ़ चुका है। प्यारे दोस्तों, जब किसी वजह से किडनी की फिल्टर यानी छानने की क्षमता कम हो जाती है तो यूरिया Uric Acid में परिवर्तित हो जाता है, जो हड्डियों के बीच में जमा हो जाता है। Uric Acid शरीर के सेल्स और उन चीज़ों से बनता है जो हम खाते हैं। इसमें से Uric Acid का ज़्यादातर हिस्सा किडनियों के ज़रिए फिल्टर हो जाता है, जो टॉयलेट के ज़रिए शरीर से बाहर आ जाता है। लेकिन अगर Uric Acid शरीर में ज़्यादा बन रहा है या किडनी फिल्टर नहीं कर पाती है तो खून में Uric Acid का लेवल बढ़ जाता है। बाद में यह हड्डियों के बीच में जमा हो जाता है और इससे गाउट की समस्या पैदा हो जाती है। Uric Acid के बढ़ने से शरीर की मांसपेशियों में सूजन आ जाती है, जिससे दर्द महसूस होता है और ये दर्द शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, अर्थात खासकर टखने में, कमर में, गर्दन में, घुटने आदि में। इसी के बाद में गाउट, गठिया और आर्थराइटिस जैसी परेशानियां हो जाती हैं। अगर समय रहते इसका इलाज ना किया जाए तो यह गंभीर रूप ले सकता है। इसलिए हम शरीर में Uric Acid बढ़ने के लक्षण और इसके साथ बरतने वाली सावधानियां और इस समस्या से निपटने के कुछ उपाय बताने जा रहे हैं। शरीर में Uric Acid की मात्रा में इजाफा हुआ है तो ये लक्षण पहचानें। पैरों, जोड़ों में दर्द, एड़ियों में दर्द, गांठों में सूजन, ज़्यादा देर तक बैठने पर या उठने में पैरों, एड़ियों में असहनीय पीड़ा, शुगर लेवल बढ़ जाना, सोते समय पैर में जकड़न, चलने में समस्या, घुटनों में दर्द, पैर के अंगूठे में खुजली होना। अब मैं आपको इसके लिए उपाय बताने जा रही हूँ, वो इस प्रकार से है। एप्पल साइडर विनेगर, सेब का सिरका। सेब का सिरका शरीर से Uric Acid को हटाने में मदद करता है। एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों के कारण ये शरीर में क्षारीय एसिड संतुलन को बनाए रखता है। इसका सिरका ब्लड के पीएच वॉल्यूम को बढ़ाकर Uric Acid को कम करने में मदद करता है। छोटी इलायची, छोटी छोटी इलायची ले, इसको पानी के साथ मिलाकर खाएं। ऐसा करने से Uric Acid की मात्रा कम होने के साथ ही कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम हो जाता है। प्याज, Uric Acid को कंट्रोल में रखने और कम करने के लिए प्याज का सेवन करें। प्याज शरीर में प्रोटीन की मात्रा, मेटाबॉलिज्म को भी बढ़ाता है। जब शरीर में इन दोनों की मात्रा बढ़ जाती है तो Uric Acid की मात्रा नियंत्रण में रहती है। बेकिंग सोडा, गिलास पानी का लें, एक गिलास पानी का लें, उसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा मिलाकर पिएं। यह बेकिंग सोडा का जो मिश्रण है Uric Acid को कम करने में मदद करता है, लेकिन सोडियम की अधिकता के कारण आपको बेकिंग सोडा लेते समय सावधानी बरतनी होगी। खूब पानी पिएं। पानी की पर्याप्त मात्रा से शरीर में मौजूद Uric Acid यूरिन के रास्ते से बाहर निकल जाता है, इसलिए थोड़ी थोड़ी देर में पानी पीते रहना चाहिए। शरीर को हाइड्रेट रखकर आप Uric Acid के स्तर को कम कर सकते हैं। शरीर में पानी का उचित स्तर Uric Acid को बाहर निकालने के लिए जरूरी होता है। विटामिन सी, Uric Acid की मात्रा को कम करने के लिए रोज अपनी डाइट में विटामिन सी के पदार्थ लें। एक दो महीने में Uric Acid काफ़ी कम हो जाएगा। जैसे कि संतरा, आंवला विटामिन सी के अच्छे स्रोत हैं, इन्हें आप अपने खाने में शामिल करें। अजवाइन, रोजाना अजवाइन खाने से भी Uric Acid कम हो जाता है। इसका पानी भी आपके लिए काफ़ी फायदेमंद हो सकता है अगर आप इसका पानी का सेवन खाली पेट सुबह करेंगे तो। कच्चा पपीता, एक कच्चा पपीता ले, इसको बीच में से काटकर बीजों को अलग कर ले। आप पपीते को दो लीटर पानी में पाँच मिनट के लिए उबाल लें। इस पानी को ठंडा करके छान लें और फिर दिन में दो से तीन बार पिएं। पेय पदार्थ ज़्यादा लें, इससे यूरिन के जरिए Uric Acid निकल जाता है। अगर आप जितना ज़्यादा पानी पिएंगे या पेय पदार्थ का सेवन करेंगे तो आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा। Uric Acid की समस्या से बचने के लिए न खाएं ये चीज़ें। आपको जिन चीज़ों का सेवन करने से बचना है वो इस प्रकार से है। ज़्यादा शराब पीने से बचना चाहिए। बियर में यीस्ट होता है, इसलिए इसके सेवन से बचें। रात को सोते समय दूध या दाल ना खाएं। अगर खाना ही है तो छिलके वाली दाल खाएं। स्मोकिंग, दही चावल, अचार, ड्राई फ्रूट्स, दाल, पालक, fast food, cold drinks, packet food, अंडा, मांस, मछली और शराब के सेवन से दूर रहना चाहिए। ये सब चीज़ें Uric Acid के स्तर को बढ़ाती है और इसके कारण हमें काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बेहद ज़रूरी है कि खाना खाते समय पानी ना पिएं। खाना खाने से डेढ़ घंटे पहले या बाद में ही पानी पीना चाहिए और वो पानी भी आपको गर्म ही पीना चाहिए, जो कि आपको धीरे धीरे पीना है। बेकरी प्रोडक्ट से बचे। ट्रांस फैट से भरपूर खाना Uric Acid के स्तर को बढ़ाता है, इसलिए बेकरी के उत्पाद जैसे पेस्ट्रीज, कुकीज से दूर रहें।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।